पश्चिम बंगाल में बीजेपी और TMC के बीच घमासान जारी है। Mamata Banerjee ने कोलकाता में कोर कमेटी की बैठक में पार्टी के नेताओं से बीजेपी द्वारा कब्जाए पार्टी ऑफिसों पर फिर से कब्जा करने को कहा है। बैठक में ममता ने आरएसएस की तर्ज पर बनाए जा रहे जय हिंद सेना और बंग जननी वाही को मजबूत बनाने पर जोर देते हुए जय हिंद सेना का अध्यक्ष अपने भाई कार्तिक बनर्जी और मंत्री ब्रात्य बसु को बनाया है और बंग जननी वाहिनी का अध्यक्ष काकोली घोष दस्तीदार को बनाया है। जिन इलाकों में पार्टी हारी है वहां अपने नेताओं से छोटी छोटी रैलियां करने को भी कहा है। ममता सरकार ने जगदल थाना प्रभारी का तबादला कर दिया है। गुरुवार को Mamata Banerjee की गाड़ी के सामने जय श्री राम के नारे इसी में इसी इलाके में लगाए गए थे। वहीं पश्चिम बंगाल बीजेपी अध्यक्ष दिलीप घोष ने कहा कि Mamata Banerjee बौखला गई हैं और हार को पचा नहीं पा रही हैं।
एक मुख्यमंत्री किस ढंग से बात बात करना चाहिए, किस भाषा में बात करना चाहिए, ये भी लोगों के सामने प्रकट हो गया है। लोग इसका निर्णय ले। लोकसभा चुनाव में लोगों ने इसका विरोध करके यहाँ परिवर्तन किया है और इसलिए बौखला गई है और हार को पचा नहीं पा रही है।